ओके, तो SSN classes के वीडियो, ज्योग्राफी वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। और चूँकि हमने पिछले वीडियो में जो है अक्षांश और देशांतर रेखाओं को, लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड को देखना प्रारंभ किया था, उसी श्रृंखला में हम जो है 180 डिग्री जो लॉन्गिट्यूड है उसको देखते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि ये जो एक लाइन दिखाई दे रही है, अगर आप बात करते हैं कि 180 डिग्री अक्षांश कहाँ पर मिलने वाला है, तो मैंने आपको बताया था कि ज़ीरो डिग्री जो टाइम लाइन है उस टाइम लाइन के जस्ट अपोजिट जो सर्किल आपका कंप्लीट हो रहा है वह 180 डिग्री है, ठीक है ना। उस 180 डिग्री को हम बोलते हैं डेट लाइन। क्या बोलते हैं? डेट लाइन या तिथि रेखा, ठीक है ना। और ये तिथि रेखा जो है वो टेढ़ी मेढ़ी है, जबकि जो डेट लाइन, वो टाइम लाइन है आपकी, वह बिल्कुल सीधी है, ठीक है ना। तो अगर हम इस लॉन्गिट्यूड की बात करते हैं तो ये टेढ़ी मेढ़ी इसलिए है क्योंकि अगर मान लीजिए कोई सीध, अगर इसको हम सीधा बना दें और कोई कंडीशन ये बनती है कि आपका जो रशिया है वो इसके दोनों साइड में है, यानी कि अगर हम रशिया के कमचटका प्रायद्वीप वाले हिस्से को देखना चालू करते हैं तो आप वहाँ देखेंगे कि भाई एक पार्ट जो है ईस्ट में है और एक पार्ट जो है आपका वेस्ट में है। तो अगर आप वेस्ट और ईस्ट का कंपैरिजन करते हैं तो आपको पा, आप पाएँगे कि भाई डेट लाइन से डेट डिसाइड होती है। पहली बात तो ये ध्यान रखिए, डेट डिसाइड होती है का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए यहाँ मंडे है तो यहाँ क्या होना चाहिए, संडे होगा, ठीक है ना। अगर मान लीजिए दो स्थितियाँ बनती हैं ऐसी तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, उस देश के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। तो उस देश के लिए प्रॉब्लम को दूर करते हुए इस लाइन को ही क्या कर दिया गया, ये ऐसा कर दिया गया, टेढ़ा कर दिया गया। तो जितनी भी जगह ये लाइन जो है आपको, चूंकि ये आना तो सीधी चाहिए थी, लेकिन इसको टेढ़ा क्यों किया गया? टेढ़ा इन द सेंस इसको जो है देशों के सहूलियत के हिसाब से, देशों के आराम के हिसाब से इसको हमने ग्लोब पर ऐसा बना दिया है कि जो देश इस लाइन के ईस्ट में रहना चाहे वह ईस्ट में रहे, जो इस लाइन के वेस्ट में रहना चाहे वह वेस्ट में रहे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो लाइन है, यहाँ पर देख पा रहे हैं आप इस तरह से, फिर ये यहाँ तक आई है, देखिए आप, ये देखिए किस तरह से इसको किया गया है। यहाँ द्वीप समूह है, इसीलिए उनके आधार पर इसको इस तरह से टेढ़ा मेढ़ा किया गया है। यहाँ देखिए आप, बेरिंग सागर से होते हुए जब आप बढ़ेंगे तो ये इस तरह से आपको मिलने वाली है। कहने का मतलब ये है कि जो आपका डेट लाइन है, पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा कि डेट लाइन किसी भी स्थल से नहीं जाती है, ठीक है ना। स्थल से नहीं जाती है मतलब कि भूमि क्षेत्र से नहीं गुजरती है। उसका कारण बस इतना है कि उसमें डेट की प्रॉब्लम ना आए, उसी लिए, इसीलिए उसको हमने इस रूप में बनाया है, ठीक है ना। यानी कि ये केवल जल भाग से, यानी कि वाटर पार्ट से ही जाती है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। इसके विपरीत अगर हम चलते हैं इसके विपरीत अगर आप जाएंगे तो यहाँ आपको देखिए ये जो है, यहाँ देखिए ये आपका इंग्लैंड वाला जो एरिया है, यहाँ से आपकी जाती है ज़ीरो डिग्री, कौन सी लाइन? Time line. तो टाइम लाइन जो जा रही है वह बिल्कुल देशों के ऊपर से जा सकती है। क्यों जा सकती है? क्योंकि एक लाइन पर हमेशा ध्यान रखिएगा, एक लाइन पर समय हमेशा एक ही होता है, समय में परिवर्तन नहीं होता, और ये समय होता है सूरज के आधार पर, ठीक है ना। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं ये ज़ीरो डिग्री लाइन जो है और ये जो ज़ीरो डिग्री लाइन है, इन दोनों का मिलन जो है आपका यहाँ अटलांटिक ओशियन में हो रहा है, ठीक है ना। ये तो आपकी इक्वेटर लाइन है और ये आपकी टाइम लाइन है। तो मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि ये जो समय रेखा है और तिथि रेखा है, इसमें हो क्या रहा है। इसमें होता यह है कि आप अगर समय रेखा के हिसाब से चलते हैं तो ईस्ट में जाने पर समय जो है बढ़ेगा। क्या बोल रहा हूँ मैं? ईस्ट में जाने पर समय में वृद्धि होती है, और अगर आप इसके वेस्ट में जाते हैं तो समय में कमी होती है। अब आप कहेंगे कि समय में कमी और समय में वृद्धि तो संभव नहीं है, तो मैं आपसे ये कहूँगा कि समय की जो दिशा है वह कुछ इस तरह से चल रही है। इस तरह से चल रही है का मतलब ये है कि इस, इस डायरेक्शन में अगर हम बात करें तो यहाँ मान लीजिए 11 बज रहे हैं, यहाँ 12 बजेंगे, यहाँ 1 बजेगा, 2 बजेंगे, 3 बजेंगे, 4, 5, 6, इस तरह से ये आगे बढ़ता चला जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि लेफ्ट से राइट जाने पर या वेस्ट से ईस्ट जाने पर, पश्चिम से पूर्व जाने पर या बाएं से दाएं जाने पर जो है समय क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है ना। तो इसी रेस्पेक्ट में अगर हम बात करते हैं समय रेखा और तिथि रेखा को लेकर मैं आपसे बात कर रहा हूं, तो यहाँ देखिए आप इस मैप में आप देखेंगे कि ये जो है हमारी समय रेखा है, ठीक, समय रेखा ये रही हमारी, ठीक है ना। इसे आप ग्रीनविच लाइन के नाम से भी जानते हैं। इस टाइम लाइन को अगर आप देखेंगे तो यहाँ से जा रही है, ये देखिए यूनाइटेड किंगडम से, फ्रांस से, स्पेन से, अल्जीरिया से, माली से, घाना से, और फिर ये अटलांटिक ओशियन में जा रही है, ठीक है ना। जबकि अगर आप और दूसरी जो रेखाएं आप देख पा रहे हैं इस लाइन में, तो वे कुछ इस तरह से हैं। यहाँ पर अगर आप one degree, two degree, three degree, four, five, six, seven, eight, इस तरह से आप बढ़ना चालू करेंगे तो ये 180 डिग्री आपको मिल जाएगी। अगर हम इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे तो लगभग 20-20 का अंतर इसमें आ जाएगा। तो मैं आपको जो समझाना चाहता हूँ वह यह है कि अगर हम इस लाइन के अकॉर्डिंग बात करें क्या बोल रहा हूँ मैं आपसे, इस लाइन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं तो यहाँ समय ज़्यादा मिलने वाला है। तो अगर मान लीजिए यहाँ पर दिन के 12 बजे, क्या बोल रहा हूँ मैं, दिन के 12 बज रहे हैं, यानी कि सूर्य इस रेखा पर परपेंडिकुलर है, यानी कि हमारी जो पृथ्वी है उसके घूमने की दिशा कुछ इस तरह से है, यानी कि पृथ्वी जो है इस तरह से जा रही है। तो अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो ये जो है जा टर्की पहले आएगा, फिर किंगडम आएगा, फिर अमेरिका आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ अगर मैं आपसे बात करूँगा कि इस इस दिशा में आप देखेंगे तो जितने भी देश आपको दिखाई देंगे उन सबके समय के आगे प्लस मिल, नम, प्लस नंबर मिलेगा या प्लस लिखा मिलेगा, और यहाँ जो आप देखेंगे तो उन सबके पीछे जो आगे जो है आपको माइनस लिखा मिलेगा, ठीक है ना। इस प्लस और माइनस का मतलब ये है कि ये समय रेखा के, सॉरी टाइमलाइन या समय रेखा के कितना आगे हैं और कितना घंटे पीछे हैं। तो अगर आप इंडिया की स्थिति देख पा रहे होंगे यहाँ पर, अगर आप इंडिया की स्थिति देख पा रहे होंगे यहाँ पर, तो आप इधर देखिए ये क्या लिखा हुआ है, 5.5, 5.5 लिखा हुआ है, ठीक है ना। इस 5.5 का मतलब ये है कि इंडिया जो है वह साढ़े पाँच घंटे आगे है। किससे? इससे। बात समझिए, इस रेखा से समय हमारा कितना घंटे आगे है, साढ़े पाँच घंटे आगे, ठीक है ना। फिर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ देखिए ये कितना लिखा हुआ है, प्लस एट लिखा हुआ है। प्लस एट का मतलब है चाइना आठ घंटे आगे है, यानी कि अगर यहाँ दिन के बारह बज रहे हैं, ठीक है ना, तो हमारे यहाँ कितने बज रहे होंगे, शाम के साढ़े पाँच बज रहे होंगे। और इस समय आप अगर जो वीडियो देख रहे हैं इस समय वास्तव में इस समय साढ़े पाँच ही बज रहे हैं, तो यानी कि इसका मतलब यह है कि यूनाइटेड किंगडम वाला जो एरिया है, फ्रांस स्पेन वाला जो एरिया है, वहाँ पर दोपहर के बारह बज रहे हैं, ठीक है ना। और इसी समय चाइना में रात के आठ बज रहे हैं। फिर अगर हम बात करते हैं जापान में, तो जापान में नौ बज रहे हैं। फिर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर रशिया की, तो रशिया में यहाँ रात के बारह बज रहे हैं। क्यों बज रहे हैं? क्योंकि अब डेट लाइन के पास पहुँच गए हम, ठीक है ना। इसके विपरीत अगर हम चलें तो आप देखिए इसके विपरीत जाने पर हमको माइनस मिलने वाला है। तो माइनस मिलने का मतलब क्या हुआ? माइनस मिलने का मतलब है कि डेट लाइन से हम पीछे की बात कर रहे हैं। तो यहाँ माइनस फाइव का मतलब क्या है? यूएसए का जो पार्ट है आपका, माइनस फाइव का मतलब यह है ये साढ़े पाँच घंटे पीछे है, यानी कि जो बारह बज रहे हैं दिन के यहाँ पर, उस पाँच घंटे के बाद में बारह बजेंगे, यानी कि यह स्थान हम मान लीजिए सूरज जो है, कैमरे कैमरे को हम सूरज मान लेते हैं या मेरे हाथ मुट्ठी को सूरज मान लीजिए। अब ये लाइन आगे खिसकेगी, मतलब पृथ्वी घूमती जाएगी, तो क्रमशः एक एक लाइन जो है वो आपकी सूरज के सामने आती चली जाएगी। तो इस लाइन को मतलब यूएसए, कनाडा और हडसन की खाड़ी वाले एरिया को या इसको जो है सूरज के सामने आने में कितने घंटे और बचे हैं अभी? पाँच घंटे, यानी कि यहाँ पर सुबह के कितने बज रहे होंगे? यहाँ पर सुबह के सात बज रहे होंगे। बात समझ में आ रही है? अगर आप सुबह के सात वहाँ पर बजा रहे हैं तो आपको देखिए यहाँ पर सुमात्रा में देखिए, सुमात्रा में ये जो बता रहा है कि सात घंटे आगे पहुँचना है बारह से, यानी कि इवनिंग के सात बज रहे होंगे यहाँ पर। तो ये जो बात आ रही है आपकी कि हम समय रेखा से क्या निर्धारित करते हैं, तो ध्यान रखिए समय रेखा से हम समय को निर्धारित करते हैं। अब अगर हम उल्टा चलते हैं, उल्टा चलते हैं मतलब कि तिथि रेखा पे चलते हैं, तो तिथि रेखा का मतलब होता है कि वहाँ से डेट डिसाइड होती है, ठीक है ना। जिस तरह से इसके आगे पीछे जाने पर समय को हम माइनस प्लस के रूप में बताते हैं, वैसे ही उसके पूर्व और पश्चिम में जाने पर हम दिन को कम या ज़्यादा बताते हैं, ठीक है ना। तो अगर हम बात करेंगे इस तिथि रेखा के, अगर हम पश्चिम में जाएंगे तो ध्यान रखिए पश्चिम में जाने की स्थिति में एक दिन बढ़ जाएगा। पश्चिम में जाएंगे तो एक दिन बढ़ जाएगा और पूर्व में जाएंगे तो एक दिन कम हो जाएगा। उसका कारण है कि अगर हम उसके कारण पे जाते हैं तो आपको पता चलेगा कि हमारी पृथ्वी जैसे जैसे घूमती जाएगी वह उस स्थिति में डेट लाइन और टाइम लाइन को अगर आप समझते हैं तो यहाँ देखिए ये जो है बिल्कुल यहाँ पर बारह बज गए हैं दिन के, सॉरी रात के बारह बज रहे हैं। तो अगर मैं इस बात को लेकर यहाँ से चालू करूँ कि ये जो रात के सुबह के सॉरी बारह बजे दिन के पहले आठ घंटे कहाँ पर मिलने वाले हैं हमें, तो आठ घंटे पहले जाना पड़ेगा ना, तो चार बजे के समथिंग ये वाला समय हमको मिलने वाला है, ठीक है ना। तो चार बजे कैसे, बारह बजे से छः घंटे पहले जाएंगे तो सुबह के छः बजेंगे और छः और दो और माइनस करना पड़ेगा यानी कि चार बजेंगे, वो आ, सुबह के चार बज रहे हैं। यानी कि ये जो इलाका है आपका ये सुबह के चार बजे वाला इलाका है एक ही समय पर, जबकि यहाँ पर सूर्य है तो दोपहर के बारह बज रहे हैं उस समय। फिर अगर इसके और पीछे जाएंगे तो यहाँ पर हमें माइनस नौ मिलने वाला है। अलास्का में हमें देखिए आप माइनस नौ मिल रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, कि यहाँ पर जो है अभी सुबह हुई नहीं है, सुबह चार बजे भी नहीं हुई है, तो ये कितना बज रहा है, अभी तीन बज रहे हैं। यानी कि ये पूरा जो टाइम दिख रहा है आपको, ये एक ही दिन का टाइम है। कैसे कि भाई रात के 12 बजे से यहाँ पर जो है एक टाइम चालू हो गया है। अगर मान लीजिए ये सोमवार चालू हो गया है तो ध्यान रखिए ये सोमवार अभी अलास्का के लिए चालू हुआ है और यहाँ रशिया के लिए, जापान के लिए ये खत्म हो रहा है। तो जैसे ही ये रशिया वाला इलाका जो है, किरीबाती, मार्शल आइलैंड वगैरह जो हैं, जैसे ही इस डेट लाइन के इधर पहुंचेंगे, तुरंत ही यहाँ पर जो है आपका मंगलवार चालू हो जाएगा। क्या बोल रहा हूं मैं आपसे, यहाँ पर तुरंत मंगलवार चालू हो जाएगा और जब तक ये पूरा स्लॉट यहाँ से गुजर नहीं जाता इस लाइन से, तब तक मंगलवार इसमें नहीं आएगा, तब तक सोमवार चलता रहेगा। तो यानी कि अगर मैं इसके विपरीत जाऊंगा तो एक दिन कम हो जाएगा ना, अगर मैं यहाँ आऊँगा तो। भाई इस लाइन को अगर मैं विपरीत से देखूंगा तो यहाँ आने पर मुझे दिन की मात्रा कम करनी पड़ेगी। क्लियर रहेगी बात? तो डेट लाइन और टाइम लाइन का यूज़ क्या है? डेट लाइन और टाइम लाइन से डेट और टाइम का हम डिसाइड करते हैं। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड का क्या यूज़ है, तो ध्यान रखिएगा लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड का एकमात्र उपयोग यह है कि हम उससे स्थिति को बताते हैं कि कौन सा स्थान कहाँ पर है। क्या बोल रहा हूँ मैं? हम उससे स्थिति को बताते हैं कि कौन सा स्थान कहाँ पर है। अगर आपको मैं बताऊं कि अगर मैं बात करूं आपसे कि भाई हमारा जो लोकेशन है इंडिया की वह कहाँ पर है, तो आपको पता होगा कि ज़ीरो डिग्री लाइन कहाँ पर जाती है, कहाँ से जाती है। अगर हम अपने इंडिया के रेस्पेक्ट में बात करते हैं तो मालदीव वाले हिस्से से होकर हमारी जो है ज़ीरो डिग्री लाइन चली जाती है, ठीक है ना। तो इस लाइन पे अगर हम बात करेंगे ज़ीरो डिग्री लाइन पे, तो भारत जो है इस पे नॉर्थ में है, एक बात। तो जब भी आप भारत के बारे में बात करेंगे तो एट डिग्री ऊपर है, ये इस लाइन से एट डिग्री ऊपर है, तो एट डिग्री यहाँ पर लिखा मिलेगा आपको, यानी कि one two three four five six seven eight, इस तरह से जब आप चलेंगे तो जो लास्ट पॉइंट है कन्याकुमारी वाला वो एट डिग्री पे आपको मिलने वाला है, ठीक है ना। इसके साथ ही जैसे ही आप इधर से ईस्ट और वेस्ट वाली बात करते हैं, इधर चलेंगे तो ये क्या मिलने वाला है आपको, ईस्ट मिलने वाला है। यानी कि यहाँ पर आपका जो गुजरात वाला पॉइंट है उसके लिए आपको ईस्ट लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। और आपका ये जो है अरुणाचल प्रदेश वाला हिस्सा है उसके लिए आपको ईस्ट लिखना पड़ेगा। जबकि यहाँ जो है आपका कन्याकुमारी वाला और जम्मू कश्मीर वाला, इसके लिए आपको नॉर्थ लिखना पड़ेगा। तो एट डिग्री सेवन मिनट। अब मिनट क्या होता है भैया, तो ध्यान रखिए एक डिग्री से लेकर दो डिग्री के बीच में सिक्सटी लाइंस और हैं। कितना बोल रहा हूं, एक डिग्री से दो डिग्री के बीच में सिक्सटी लाइंस और हैं। उन सिक्सटी लाइंस में से कितनी लाइनों में हम आ पा रहे हैं, तो हम सेवन्थ लाइन पे आ पा रहे हैं, यानी कि एक डिग्री के बाद सेवन, ठीक है ना, सॉरी इसको ऐसे दिखाएंगे आप, एक डिग्री के बाद सेवन मिनट ऐसे दिखाएंगे। फिर इसके बाद ये भी सिक्सटी पार्ट में डिवाइड है, तो फिर उसको बताने के लिए यूज़ किया जाता है सेकंड, तो डबल आपको दिखाना पड़ेगा, डबल सिंबल से यहाँ पर दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ जब आप बात कर रहे होंगे तो नॉर्थ के रेस्पेक्ट में दिखाएंगे, और यहाँ जब आप बात कर रहे होंगे तो आप किस रूप में दिखाएंगे। अब आप बात करिए, आपका जो मानक समय रेखा है वह कितनी है, 82 डिग्री है ना, 82 एंड हाफ डिग्री है ना, यही है ना अपनी मानक समय रेखा। यानी कि भारत का जो समय है वो इस लाइन से लिया जाता है। तो इस लाइन से अगर हम ले रहे हैं तो इस लाइन को यहाँ से कितना दूरी है ये इसकी 82 डिग्री, मतलब साढ़े बयासी, eighty two and half degree जो है आगे बढ़ना है, यानी कि एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, पाँच डिग्री, इस तरह से ये आगे बढ़ रहा है, ठीक है ना। एक छोटा सा कैलकुलेशन है, एक डिग्री में चार मिनट का अंतर आता है, तो आप बड़े आराम से कैलकुलेट कर लेंगे कि साढ़े बयासी डिग्री में कितने मिनट का अंतर आएगा, तो वो अपने आप साढ़े पाँच घंटे निकल आएगा। क्लियर है? चलिए इसी के आगे चलते हैं। अगला जो डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है वह है आर्कटिक ओशियन का या आर्कटिक सर्किल का। अभी तक हमने पृथ्वी को सामने से देखा था, लेकिन अब हम ऊपर से देख रहे हैं पृथ्वी को। पृथ्वी का ऊपरी उत्तरी हिस्सा जो है वो आपको इस तरह से सर्किल में दिखाई देगा। चूँकि पिछले वीडियो में आपने देखा था, मैं आपको फिर से बता दूं कि हमारी पृथ्वी को हमने जो है सर्किल में भी बांटा हुआ है, ये देख पा रहे हैं आप, ये इस तरह से ये सर्किल है, ठीक है ना। तो इसमें आप जो है सर्किल में बांट रहे हैं हमारी अर्थ को, तो ये ऊपर का जो sixty six and half degree के ऊपर वाला इलाका है आर्कटिक सर्किल कहलाता है। तो आर्कटिक हिस्सा उसमें आ रहा है। आप देख पा रहे हैं कितने देश हैं, तो ये मैक्सिमम जो कनाडा है वो इसका मैक्सिमम पार्ट है, ग्रीनलैंड का मैक्सिमम पार्ट है, फिर रशिया वाला पार्ट है आपका, फिर नॉर्वे, स्विट्ज़रलैंड और फिनलैंड वाला पार्ट है आपका। तो ये सब जो हैं कहाँ आते हैं आपके आर्कटिक सर्किल में आते हैं। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट आपका डायग्राम दिख रहा होगा आपको, ये है सदर्न ओशियन। सदर्न में अगर हम जाएं साउथ पोल पर, तो ये है आपका एंटार्क्टिक, है ना, ये कंटिनेंट भी है और इस सर्किल को हम देखते हैं तो एंटार्क्टिक सर्किल भी हो जाएगा ये। तो आप देख पा रहे हैं ये हमारा पूरा जो महाद्वीप है ये बर्फ़ का बना हुआ है, जबकि यहाँ पर पानी बना हुआ है, ठीक है ना। तो आप देख पाते हैं कि नॉर्थन जो पार्ट है हमारा वो वाटर पार्ट है, जबकि जो सदर्न पार्ट है वो हमारा कैसा पार्ट है, सॉलिड पार्ट है, ठीक है ना, यानी कि कंटिनेंट पार्ट है। आप यहाँ अगर देख पाएंगे तो जब आप अच्छे से सर्च करेंगे अंदर जाके तो भारत के जो शोध केंद्र हैं वह आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, है ना। चलिए फिर वह अगले टॉपिक में रखेंगे हम लोग। तो यहाँ आप देख पाएंगे कि ये है आपका आर्कटिक पूरा, जो कि यहाँ साउथ अमेरिका से लग जाता है, ठीक है ना। मैं बस आपको बस बताने वाला था, यूं ही नॉर्मली बता रहा हूँ कि भाई ये क्या है, तो आप देख सकते हैं ये सॉलिड पार्ट जो है हमारा आर्कटिक ओशियन है, और सॉरी एंटार्क्टिक कंटिनेंट है, एंटार्क्टिक महाद्वीप है, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से आप सब लोग लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को आराम से समझ चुके होंगे। लैटिट्यूड जो है हमारे, लैटिट्यूड आपने देखे होंगे कि पिछले वीडियो में हमने दिखाया था आपको, ये देखिए आप फिर से देख सकते हैं, ये जो पार्ट आपका दिख रहा है ये लॉन्गिट्यूड है, ये लैटिट्यूड है, इन दोनों का यूज़ क्या है तो स्थिति बताने के लिए करते हैं हम इनका यूज़, टाइम बताने के लिए करते हैं, टाइम के साथ में डेट बताने के लिए यूज़ करते हैं। साथ ही साथ ये सर्किल हैं, ये भी सर्किल हैं, ये सब के सब कोसेंट्रिक यानी कि संकेंद्री सर्किल, संकेंद्री वृत्त हैं। इनकी लंबाई जो है घटती जाती है ध्रुवों की ओर, इनकी लंबाई हमेशा एक रहती है, इनके बीच की दूरी घटती जाती है ध्रुवों की ओर, जबकि इनके बीच की दूरी लगभग समान बनी रहती है। सबसे लंबा सर्किल जो है वो भूमध्य रेखा वाला है और सबसे लंब, इनमें सबसे लंबा नहीं है, सब बराबर के हैं। यहाँ इनके बीच की जो सबसे अधिक दूरी मिलने वाली है वो भूमध्य रेखा पर मिलने वाली है। और इन दोनों का अगर आप देखेंगे तो 111 किलोमीटर जो है आपको मिलेगा, यानी कि सबसे अधिक दूरी 111 किलोमीटर और इन दोनों के बीच की दूरी सबसे लगभग समान ऊपर तक बनी रहेगी जो 111 किलोमीटर मिलने वाली है, ठीक है ना। इस तरह से आप ये वाला मैप देख सकते हैं। इसमें आप देखिए ज़ीरो डिग्री लाइन इक्वेटर और zero degree line time line को दिखाया गया है। यहाँ पर किसी तरह की कोई रेखा नहीं है, इसमें आप ड्रॉ करके देख सकते हैं, या यूं ही फिजिकल ज्योग्राफिकल को हमने कंपेयर किया हुआ है पॉलिटिकल और ज्योग्राफिकल को, ठीक है ना। इसके साथ में आप जो है यहाँ देख पा रहे होंगे तो हमने उन जोन को डिवाइड किया हुआ है कि यहाँ सूर्य की स्थिति जैसी रहती है उसके आधार पे हमने बोला है कि भाई यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा रहता है इसलिए ये ट्रॉपिकल जोन है, उष्ण क्षेत्र है, जबकि ये वाला जो क्षेत्र है ये शीतोष्ण क्षेत्र है अर्थात टेम्परेट क्षेत्र है, और ये जो क्षेत्र है आपका ये फ्रिजिड यानी कि शीत क्षेत्र है, ठीक है ना। इसके बाद अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ आप देखिए तो वही बात है जो सर्किल हमने अभी आपसे डिस्कस करे हैं, आर्कटिक वृत्त, एंटार्क्टिक वृत्त, मकर रेखा, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, ठीक है ना। Equator line, Cancer and Capricorn, Arctic and Antarctic circle के रूप में हमने डिफाइन किया था। इन दोनों रेखाओं का मिलन बिंदु, ये ज़ीरो डिग्री लाइन नॉर्थ टाइम लाइन है और ये ज़ीरो डिग्री लाइन इक्वेटर है। इन दोनों का मिलन बिंदु जो है एंटार्क अटलांटिक ओशियन में मिलेगा आपको, ठीक है ना। जबकि कैंसर और कैप्रिकॉन के साथ में कंडीशन अलग हो जाएगी, ठीक है ना। चलिए इसके बाद वाला जो हमारा था इसमें भी आपको वही सब दिखाया गया था, बस यहाँ पर जोन को आपको अलग तरीके से दिखाया गया है ताकि आपको और समझ में आ जाए। इसके साथ आपको यहाँ डेट लाइन दिख रही है। डेट लाइन टेढ़ी मेढ़ी क्यों है? क्योंकि देशों को सीमाओं को निर्धारित किया गया है कि वे किस दिन में रहना चाहते हैं। तो जो दिन आप देख सकते हैं यहाँ पर जितने भी देश हैं वे मंडे वाले हैं और यहाँ पर जो देश हैं वे संडे वाले हैं। यह संडे इसलिए है क्योंकि ये बाद में घूमकर मंडे बनेगा, ठीक है ना। और अगर ये मंडे वाले यहाँ पर पहुँच जाएंगे तो यहाँ तुरंत ट्यूसडे आ जाएगा, ठीक है ना। इसके साथ में आप अगला जो आपने देखा इसमें टाइम जोन दिखाए गए हैं। हर देश में अपने अपने टाइम जोन है, ध्यान रखिए। जो रशिया है सबसे अधिक टाइम जोन वाली कंट्री में से एक है, नौ टाइम जोन है वहाँ पर। कौन सा देश किस जोन में आता है ये आप अपने मैप में देख पाएंगे। वहाँ पर आपको प्लस और माइनस के रूप में दिखाई देगा। तो जो माइनस वाले हैं वे टाइम लाइन के पीछे हैं और जो प्लस वाले हैं वे टाइम लाइन के आगे हैं, यानी कि ईस्ट में हैं। और इसी तरह से ज़ीरो डिग्री लाइन के साथ में अगर हम बात करेंगे तो नॉर्दर्न और सदर्न के रूप में बात करेंगे तो इंडिया जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में आता है और ईस्टर्न हेमिस्फेयर में आता है, यानी कि पूर्वी गोलार्ध और उत्तरी गोलार्ध में हमारा भारत आता है। आप जब इनके लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड पढ़ेंगे तो उसमें ईस्ट लिखा मिलेगा और नॉर्थ लिखा मिलेगा, ठीक है ना। इसके साथ ही अगर आप बात करते हैं सर्किल की तो आर्कटिक सर्किल और एंटार्क्टिक सर्किल के रूप में आपको ये दिखाया गया। और इसके साथ में लास्ट में हमने तो देखा कि यह एंटार्क्टिक महाद्वीप है जिसको आप देख सकते हैं, ये सर्किल के अंदर डिफाइन किया गया है। ये एंटार्क्टिक पूरा का पूरा बर्फीला क्षेत्र है, ठीक है ना। तो यहाँ पर बिना रेखाओं के दिखाया गया है इसको, और इससे पहले जो आपने देखा ये रेखाओं के साथ में देखा आपने, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको ये पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा कि मैप पे जो रेखाएं बनाई गई हैं, ठीक है ना, मैप पे जो रेखाएं बनाई गई हैं वो क्यों बनाई गई हैं। अगर हम उनके अकॉर्डिंग चलते हैं तो हमें ये पता चल जाता है कि कौन सी कंट्री कहाँ पर है, कौन सा देश कहाँ पर है, ठीक है ना। चलिए तो अगले वीडियोज़ में हम फिर से मिलते हैं कुछ नई चीज़ों के साथ में। Thank you very much.